नमस्कार, मैं सिद्धांत शर्मा सभी को प्रणाम करता हूँ और घर पर रहने का संदेश देता हूँ। लॉकडाउन डाउन के चलते सभी घर पर रहें, स्वस्थ रहें। आशा करता हूँ कि सभी स्वस्थ होंगे। और मैं जैसा कि सभी को ज्ञात है कि Jansarokarmanch एक साहित्यिक मंच है, उसके तहत जो आजकल जो कार्यक्रम चल रहा है उसमें मैंने भी अपना हिस्सा लिया है। तो मैं मानवता को लेकर जो थोड़े भेदभाव हैं या प्रकृति और मानवता जो प्रकृति और मानव का जो सही सामंजस्य नहीं हो रहा है, उस पर कुछ कविताएँ हैं मेरी, वो मैं बोलना चाहता हूँ यहाँ पर आज। तो शुरू करता हूँ मैं अपनी कविताएँ, जो मेरे विचार हैं प्रकृति और मानव को लेकर। तो मैं शुरू करता हूँ। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। मनुज का उद्धार हो चुका, मनुज का उद्धार हो चुका, फिर भी मानवता कष्ट सहती है। मनुज का उद्धार हो चुका, फिर भी मानवता कष्ट सहती है। मानव ही मानव पर कुटिल दृष्टि लगाए बैठा है। आधुनिकता, मानव ही मानव पर कुटिल दृष्टि लगाए बैठा है। निज हितार्थ मानव अन्य की आहुति हेतु पावक जलाए बैठा है। निज हितार्थ अन्य की आहुति हेतु पावक जलाए बैठा है। क्या मानवता का अर्थ केवल यही है? क्या मानवता का अर्थ केवल यही है? क्या अन्य मानव स्वयं जैसे नहीं है? क्या अन्य मानव स्वयं जैसे नहीं है? मिलजुल कर रहने से, मिलजुल कर रहने से क्या ये सृष्टि नहीं चलती है? जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। मानव का जागना भी आवश्यक है, मानव का जागना भी आवश्यक है। रवि की रश्मियाँ ही भोर नहीं कराती। मानव का जागना भी आवश्यक है, रवि की रश्मियाँ ही भोर नहीं कराती। पवन सदृश शांत भी रहो, पवन सदृश शांत भी रहो, हवाएँ हमेशा ही शोर नहीं मचाती। हवाएँ हमेशा ही शोर नहीं मचाती। जल की तरह बहना भी निज पावनता है, जल की तरह बहना भी निज पावनता है। परहित आग में जलना भी मानवता है, परहित आग में जलना भी मानवता है। अंबर को देखो, अंबर को देखो, घन रश्मियाँ हवाएँ सब हृदय से निकलती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। अब एक जो दो अंतरे हैं वो है मानव की तृष्णा को लेकर और प्राकृतिक सामंजस्य को लेकर। तो मैं सुनाता हूँ। यदि सुनने अपनी राह रोके, यदि सुनने अपनी राह रोके तो रोशनी ना मिल पाएगी। यदि सुनने अपनी राह रोके तो रोशनी ना मिल पाएगी। पौने अपनी गति रोके, पौने अपनी गति रोके तो साँसें भी थम जाएगी। जल का बहना रुका एक क्षण, जल का बहना रुका एक क्षण, बेचैन हो उठेगा यहाँ जन जन। प्रकृति स्वयं भी तव हेतु, प्रकृति स्वयं भी तव हेतु कितने कष्ट सहती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। अब जो क, क, कविता का शायद सबसे अच्छा हिस्सा है और जो मानव की तृष्णा को लेकर लिखा गया है। तृष्णा जो है आज के टाइम में जो है तृष्णा ही लगभग सारे प्राकृतिक या कृत्रिम जो है चीज़ों को, चीज़ों का उपभोग करवा रही है। तो तृष्णा पे मैंने लिखा है, क्या तृष्णा ने तुम्हें अलग होने को कहा है? मानव से मानव को अलग होने के लिए क्या तृष्णा ने तुम्हें अलग, क्या क्या तृष्णा ने तुम्हें अलग होने को कहा है? क्या तृष्णा का उपाय इतना महा है? क्या जिसे दिनकर सूर्य भी न हर सकेगा, क्या जिसे दिनकर सूर्य भी न हर सकेगा, क्या तृष्णा सहित मानव पार उतरेगा? ये सब मिथ्या बातें हैं, ये सब मिथ्या बातें हैं, सोच कर बस आगे बढ़ो। ये सब मिथ्या बातें हैं, सोच कर बस आगे बढ़ो। निज को समर्पित करो, निज को समर्पित करो, एक नया मानव हित गढ़ो, एक नया मानव हित गढ़ो। कोई छाँव नहीं ऐसी, कोई छाँव नहीं ऐसी जो तुम्हें बैठने को कहती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। मनुज का उद्धार हो चुका फिर क्यों मानवता कष्ट सहती है। जब भी दर्पण देखता हूँ निज मन से आह निकलती है। आगे है मेरी एक गज़ल है जो गज़ल पेश करना चाहता हूँ मैं आपके सामने। थोड़ा सा श्रृंगार है और थोड़ी सी वापस आधुनिकता और मानव के सामंजस्य की ओर गज़ल अग्रसर होती है, तो मैं पेश करता हूँ गज़ल। तेरे दिले इश्क में जो कुछ लिखा है बहुत खूब तो है। तेरे दिले इश्क में जो कुछ लिखा है बहुत खूब तो है। जो मुझ जैसे तारे को चाँद समझता है मेरा महबूब तो है। तेरे दिले इश्क में जो कुछ लिखा है बहुत खूब तो है। जो मुझ जैसे तारे को चाँद समझता है मेरा महबूब तो है। ए खुदा तूने जो बख्श रखी है इनायत करके मेरे पैरों तले। ए खुदा तूने जो बख्श रखी है इनायत करके मेरे पैरों तले। कंकर तो नहीं है तेरी दया की हरी हरी धूप तो है। कंकर तो नहीं है तेरी दया की हरी हरी धूप तो है। अब जो गज़ल में दो शब्दों का इस्तेमाल होगा, एक कुतुब और एक गुलूब। कुतुब का अर्थ होता है ध्रुव तारा और गुलूब का अर्थ होता है ईश्वर को प्राप्त करने की राह। तो सुनेगा, वो जो चमचमाता है अंबर में कहीं एक और, वो जो चमचमाता है अंबर में कहीं एक और, आज की इंसानियत का कुतुब तो है। वो जो चमचमाता है अंबर में कहीं एक और, आज की इंसानियत का कुतुब तो है। ये जो बात बात पर कहते हैं कि मेरा खुदा है, ये जो बात बात पर कहते हैं कि मेरा खुदा है, तो उस तक पहुँचने का कोई गुलूब तो है, तो उस तक पहुँचने का कोई गुलूब तो है। और गज़ल का सबसे अच्छा शेर, तुमने जो बिगाड़ रखी है सारी सभ्यताएँ व्यवस्थाएँ, तुमने जो बिगाड़ रखी है सारी सभ्यताएँ व्यवस्थाएँ, तो सबक में कुदरत मूक तो है, तो सबक में कुदरत मूक तो है। इसके बाद जो है मेरी एक कविता है जो भी अखबार में प्रकाशित भी हुई थी और मैं उसको भी आपके सामने समक्ष रखना चाहूँगा। देखिए, आधुनिकता ने मानव का शायद जितना शोषण किया है उतना नहीं किया, क्योंकि मानव की तृष्णा ही इतनी बढ़ गई, तृष्णा ही इतनी हावी हो गई है मानव पे कि उसको बस खुद का विकास दिखता है, चाहे कैसे भी हो, कैसे भी किया जाए, किसी की भी आहुतियाँ दी जाए, किसी के भी घर को हटाया जाए, किसी के भी, किसी के सो सो सपनों को पैरों तले रोन दिया जाए, लेकिन स्वयं का विकास होना चाहिए। तो उस पर एक क, क, कविता लिखी है, वो है कि ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी, विश्व को न जाने किस महोत्सव की गिरा सुनाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी। तमहर दिनकर भी अब तो चुपके से निकलता है, तमहर दिनकर भी अब तो चुपके से निकलता है, शीतलता बरसाता चंदा शर्मा करके चलता है, शीतलता बरसाता चंदा शर्मा करके चलता है, सब प्राकृतिक जब कृत्रिम होने लगता है, सब प्राकृतिक जब कृत्रिम होने लगता है, धरा पे मानव जीवन तभी डगमग होने लगता है, धरा पे मानव जीवन तभी डगमग होने लगता है। देखना बाकी है अब, देखना बाकी है अब, कब तक तू बच पाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी। आगे है जो कोरोना की वजह से जो मानव मानव जीवन त्रासित हुआ है, और हमेशा यही होता है कि जब भी कुछ प्राकृतिक आपदा हो या मानव जनित आपदा हो, वो अगर आती है तो मानव केवल इतिहास ही याद आता है कि शायद उस समय ऐसा ना होता तो आज ये ना होता। तो उस पर मेरा एक अंतरा है, वो है, जब जीवाणु विषाणु द्वारा मानव पर त्रास छा जाता है, जब जीवाणु विषाणु द्वारा मानव पर त्रास छा जाता है, तब मानव को केवल इतिहास याद आ जाता है, तब मानव को केवल इतिहास याद आ जाता है। जब उसको अपने बचने का, जब उसको अपने बचने का कोई राह न मिलता है, जब उसको अपने बचने का कोई राह न मिलता है, तब वह स्वयं भी, तब वह स्वयं भी प्राकृतिक होकर चलता है, तब वह स्वयं भी प्राकृतिक होकर चलता है। सत्य है ईश्वर भी, सत्य है ईश्वर भी, किंतु विज्ञान जान बचाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी। अब बात है विकास की। जब आदमी या कोई भी शासन या शासक राजा स्वयं के राज्य का विकास चाह लेता है, उसके बस एक ही मद हो जाता है कि मुझे कैसे भी करके विकास करना है, कैसे भी करके विकास करना है, तो सत्ता को कैसे कदम उठाने चाहिए या आम जन को क्या नुकसान होता है, वो है कि सत्ता की आँखों में जब मद विकास का चढ़ता है, सत्ता की आँखों में जब मद विकास का चढ़ता है, तब विकास की राहों में जाने कितनों का घर उजड़ता है, तब विकास की राह में जाने कितनों का घर उजड़ता है। विकसित होना चाहते सब हैं, विकसित होना चाहते सब हैं, किंतु इस प्रकार नहीं, विकसित होना चाहते सब हैं, किंतु इस प्रकार नहीं। आमजन किसान कुशल हों, आमजन किसान कुशल हों, दिखे न भेदभाव कहीं, आमजन किसान कुशल हों, दिखे न भेदभाव कहीं। क्या ये विकास की तीव्र दौड़, क्या ये विकास की तीव्र दौड़ प्रजातंत्र रख पाएगी? ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी। और अब जो है मानव जब स्वयं के विकास की ठान लेता है तो उसका जो व्यवहार है वो कैसा होता है, क्यों ज़्यादातर गाँव छोड़ कर मानव शहर की ओर बढ़ रहे हैं, इसके लिए है निज विकास का स्वप्न, निज विकास का स्वप्न जब मानव के नयनों में पलता है, निज विकास का स्वप्न जब मानव के नयनों में पलता है, तब ग्राम से शहर की ओर मानव ही निकलता है, तब ग्राम से शहर की ओर मानव ही निकलता है। निज विकास का स्वप्न जब मानव के नयनों में पलता है, तब ग्राम से शहर की ओर मानव ही निकलता है। सुनकर सबके कर्ण चकित हों, सुनकर सबके कर्ण चकित हों, ये निज विकास की गाथा है। सुनकर सबके कर्ण चकित हों, ये निज विकास की गाथा है। आधुनिकता बुलाती उसको, आधुनिकता बुलाती उसको, फिर प्रकृति से क्या नाता है। आधुनिकता बुलाती उसको, फिर प्रकृति से क्या नाता है। आधुनिकता ही जीवन भर, आधुनिकता ही जीवन भर तृष्णा बढ़ाती जाएगी, आधुनिकता ही जीवन भर तृष्णा बढ़ाती जाएगी। ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी। विश्व को न जाने किस महोत्सव की गिरा सुनाएगी, ये आधुनिकता भी न जाने कौन सा रंग लाएगी।
इसके बाद जो है एक कविता है, छोटी सी है, ज़्यादा बड़ी तो नहीं है। उसमें क्या है, आधुनिकता के लिए सारा संसार दौड़ रहा है कि कौन सबसे प्रथम आता है और कौन सबसे अंतिम। तो इस पर क्या है, एक बहुत अच्छी दौड़ चल रही है, सभी देशों की बात है ये। तो उसमें क्या है, सब ऐसे माने हुए कि जीत मेरी होनी चाहिए, तो उसके लिए ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी सी कविता है, तो मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूँगा। आधुनिकता की दौड़ शुरू हुई है, आधुनिकता की दौड़ शुरू हुई है, भाग लिया संसार से। आधुनिकता की दौड़ शुरू हुई है, भाग लिया संसार से, जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से। जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से। जीत मुझे पथभ्रष्ट न कर दे, जीत मुझे पथभ्रष्ट न कर दे, मेरी मानवता नष्ट न कर दे। जीत मुझे पथभ्रष्ट न कर दे, मेरी मानवता नष्ट न कर दे। सराहना हो हारने वाले की, सराहना हो हारने वाले की, उसे मालूम खुशी जीत की। सराहना हो हारने वाले की, उसे मालूम खुशी जीत की। ऐसे देखे हैं जीतने वाले, जीत कर भूल जाते हैं डोर प्रीत की। ऐसे देखे हैं जीतने वाले, जीत कर भूल जाते हैं डोर प्रीत की। विमुक्त होना चाहते हैं, विमुक्त होना चाहते हैं निज जीवन के भार से। विमुक्त होना चाहते हैं निज जीवन के भार से। जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से। जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से। अंतिम अंतरा है इसका, जो आधुनिकता में शायद संस्कारों की नाम ही नहीं है संस्कारों का, तो उस पर भी है, छोटा सा बंद है, वह कि इज्जत उड़ रही बाजारों में, इज्जत उड़ रही बाजारों में, ये है नया तमाशा। इज्जत उड़ रही बाजारों में, ये है नया तमाशा। इसी के साथ जन्म लेती मेरी एक नई आशा। इसी के साथ जन्म लेती मेरी एक नई आशा। हर मनुष्य ये सोचता है कि मैं इसके लिए कुछ करूँगा, इसके लिए कुछ करूँगा, इसके लिए कुछ करूँगा, पर स्थितियाँ जैसी की जैसी हैं और भी बद से बदतर होती जा रही हैं। इज्जत उड़ रही बाजारों में, ये है नया तमाशा। इसी के साथ जन्म लेती मेरी एक नई आशा। आशाओं पर ही चलना, निराशा मत अपना लेना। आशाओं पर ही चलना, निराशा मत अपना लेना। चाहूँ भी तो क्या इस संसार से ना लेना ना देना। चाहूँ भी तो क्या इस संसार से ना लेना ना देना। और मानव यही चीज़ सोचकर शायद अपने विकास पथ पर इतना अग्रसर होता जा रहा है कि उसको संस्कारों की, सभ्यताओं की, व्यवस्थाओं की किसी की भी परवाह नहीं है। आशाओं पर ही चलना, निराशा मत अपना लेना। चाहूँ भी तो क्या इस संसार से ना लेना ना देना। दूर चला जाऊँ, दूर चला जाऊँ दूर चला जाऊँ इस संसार रूपी व्यापार से, दूर चला जाऊँ इस संसार रूपी व्यापार से, जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से, जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से। आधुनिकता की दौड़ शुरू हुई है, भाग लिया संसार से, जीत कर भी क्या करना है, खुशी है मुझे हार से। आधुनिकता पर और मानवता के विषय में शायद मेरी यही कविताएँ हैं और इसी के साथ मैं अब आपसे विदा लेता हूँ। ज़्यादा समय तो नहीं नहीं लूँगा और घर पर रहें, सुरक्षित रहें। जो आदेश हैं या राज्य सरकार द्वारा जो आदेश हैं, उनका नियमित पालन करें, कोई घर से बाहर ना निकलें और जल्द ही प्रकृति भी यही चाहती है कि इस समस्या से निजात पाई जाए। धन्यवाद।